नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंह लगन के जो जातक हैं उनके लिए पंचम घर में राहु किस तरह का परिणाम देगा। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है क्योंकि इसमें हम जो है वो फलादेश कैसे करें उसके ऊपर चर्चा करेंगे। क्योंकि आप जब भी पंचम घर के राहु के ऊपर बहुत सारे वीडियोस देखते हो, जैसे मैंने भी अपने यूट्यूब चैनल पे बना रखे हैं और भी बहुत सारे लोगों को देखते हो, किताबों में पढ़ते हो, तो अलग अलग तरह के परिणाम होते हैं और आपको जो है कुछ परिणाम अलग से मिलते हैं, क्योंकि ये सारे जो परिणाम होते हैं वो आंकलन भरे होते हैं। अब आपका जो राहु है वो किसी न किसी डिग्री पे जरूर होगा। तो यहाँ पे जैसे हम बात करते हैं इस जन्म कुंडली के ऊपर, आप भी अपनी जन्म कुंडली में अगर आपकी सिंह लगन है तो इस तरह से अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपका कोई अन्यथा और लग्न है तो भी आप इस वीडियो के जो स्टेप्स हैं उनको देख के आप जो है उनमें भी आप अपना फलादेश को ढूंढ सकते हो। जैसे कि यहाँ पे जो राहु है वो पांचवें घर में धनु राशि में आएगा, तो अगर आपकी सिंह लगन है तो आपके भी पांचवें घर में धनु राशि ही होगी, उसमें जो है वो तीन नक्षत्र होंगे। तो सबसे पहले राहु जो परिणाम देगा वो देगा धनु राशि का, यानी कि गुरु का। उसके बाद वो परिणाम देगा इसमें बैठे हुए तीन नक्षत्रों का। जैसे कि धनु राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, सबसे पहले आएगा केतु महाराज का जो है वो मूला नक्षत्र, उसके बाद आएगा आपका पूर्व षाढ़ नक्षत्र जो शुक्र देवता का है, उसके बाद आएगा उत्तर षाढ़ नक्षत्र जो आपका सूर्य देवता का है। तो ये तीनों नक्षत्र होंगे। तो केतु तो जो राहु होगा वो किसी न किसी डिग्री पे होगा। जैसे इस जन्म कुंडली में अगर हम बात करते हैं तो राहु 22 डिग्री का पूर्व षाढ़ नक्षत्र है, शुक्र के नक्षत्र में है। इसका तात्पर्य क्या है कि राहु अपने परिणामों में कहीं न कहीं जो है वो गुरु के जो परिणाम होंगे, यानी कि गुरु जिस भाव में बैठा होगा, गुरु की जो राशियाँ हैं उनके परिणाम देगा। साथ में जो है वो अपने नक्षत्र स्वामी जो है शुक्र, जैसे कि इसमें शुक्र आया है तो आपके में कोई और हो सकता है, तो शुक्र के परिणाम भी देगा। जैसे शुक्र की जो राशि है दसवें घर और आपका तीसरा घर, तो राहु जो है वो इतने भावों के परिणाम देगा। तभी तो राहु को किंग मेकर कहा गया है, या फिर राहु जो है वो डुबाने पे आए तो सब कुछ नष्ट कर देता है, क्योंकि राहु एक ऐसा ग्रह है जो एक बार में चार चार पाँच पाँच या छः छः भावों के परिणाम देता है। तो जातक को अगर प्राप्तियां होती है तो इतनी जल्दी और इतनी अचानक होती है कि वो रातों रात जो है वो प्राप्त कर लेता है, और जो लुटने लगता है तो मिनटों में ख़त्म हो जाता है, क्योंकि राहु एक साथ बहुत सारे भावों के परिणाम देता है। तो आपको इस तरह से समझना है, आपको यहाँ पे फलादेश को इस तरह से लाना है। जैसे मैं उदाहरण के तौर पे इस कुंडली को आधार मान के बता देता हूँ। अब पंचम घर किन किन चीज़ों को दिखाएगा, क्या शुभ परिणाम हो सकते हैं, क्या अशुभ परिणाम होते हैं, उन पर भी हम चर्चा करते हैं। देखिए, पांचवा घर हमारे जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है स्वास्थ्य, हेल्थ में रिकवरी को दिखाता है। राहु क्या एक नैसर्गिक अशुभ ग्रह है, तो यहाँ पे राहु के आने से कहीं ना कहीं हमारे स्वास्थ्य में कमी आती है, हमारा पेट से संबंधित जो है बहुत सारी अड़चने परेशानियों के योग बनते हैं, पेट में पथरी होने के भी योग बनते हैं, और कहीं ना कहीं जो है वो हमारे शरीर में जो है वो अग्नि, जैसे कि अग्नि प्रज्वलित होती है, बार बार जलन लगना है, इस तरह की शिकायतें भी हमारे शरीर में होती है राहु के पांचवें घर में आने से। अगर हमारे स्वास्थ्य की बात करें तो अगर यहाँ पे पांचवें घर में राहु आता है, उसका नक्षत्र स्वामी कहीं अच्छे भाव में बैठा है, जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें सिंह लगन में है तो ये केतु के नक्षत्र में अगर हो तो केतु जो है वो राहु के ठीक अपोजिट ही रहेगा। तो यहाँ पे केतु ग्यारहवें घर में होगा तो आपको हेल्थ में रिकवरी के लाभ मिलेंगे। अब दोनों ही अशुभ हैं लेकिन हेल्थ में लाभ दे देंगे, क्योंकि ग्यारहवें घर से जोड़ देता है राहु को केतु अपने नक्षत्र के द्वारा। तो यहाँ पे ये चीज़ समझना है। दूसरा क्या है कि यहाँ पे अगर हम पंचम घर से देखें तो हमारी कला है, अभिनय है, हमारी जो शिक्षा के अंदर जो गुणवत्ता है, इंटेलिजेंसी है, वो राहु यहाँ पे दिखाता है। तो हम कितने गुणवान हैं, राहु उनको और ज़्यादा तेज कर देगा अगर हमारे राहु जिस नक्षत्र में बैठा है, राशि स्वामी अगर अच्छा है। जैसे मैं उदाहरण के तौर पे बात करता हूँ तो राहु जो है वो धनु राशि में, और धनु राशि का मालिक मान लीजिए कि जन्म कुंडली के अंदर अगर आपका दूसरे भाव में, ए, आपका दसवें भाव में बैठ जाए, या फिर आपका जो है वो चौथे घर में बैठ जाए, या फिर आपका जो है वो यहाँ पे नवें घर में बैठ जाए, तो आपको जो है वो बहुत अधिक लाभ होंगे। यानी कि जैसे गुरु, इसके अलावा अगर इसका नक्षत्र स्वामी भी कहीं इन भावों में बैठ जाए तो भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इसमें आपको शिक्षा से संबंधित गुणवत्ता ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी और आपको अच्छे लाभ मिलेंगे। अब इसके अलावा अगर हम बात करते हैं हमारे प्रेम प्रसंगों की, तो प्रेम प्रसंगों की बात करें तो राहु प्रेम प्रसंगों को काटने वाला भी ग्रह है, और साथ में प्रेम प्रसंगों को ज़्यादा करना, यानी कि जैसे एक से दो होना, तीन होना, और जो है वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होना, इस तरह की चीज़ों को भी दिखाता है। अब आपके साथ अशुभ कैसे होता है? कई बार आपने देखा कि प्रेम प्रसंगों में लोग जो है वो ठगे जाते हैं, नुकसान हो जाता है लोगों के द्वारा, उनको जो है कई तरह से हानि पहुंचती है। तो वो कैसे होता है कि अगर राहु का राशि स्वामी छठे आठवें बारहवें घरों में हो, या फिर उनका नक्षत्र स्वामी भी छठे आठवें बारहवें घरों में हो, तो जातक प्रेम संबंधों में ठोकर खाता है, और ठोकर के साथ जो है वो कहीं ना कहीं आर्थिक और सामाजिक नुकसान भी भोगता है। जैसे कि समाज में उसकी जो है बेइज्जती हो जाए, या और आर्थिक पैसों के रूप में वो जो है ब्लैकमेल हो जाए या ठगा जाए, क्योंकि राहु ब्लैकमेलिंग का भी कारक है। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ों को समझना है। अब अगर पंचम घर में और चीज़ों को देखें तो वहाँ पे संतान आती है, तो संतान उत्पत्ति को राहु रोकता है, लेकिन राहु जो है वो संतान में कुछ लोग स्त्री कारक बोलते हैं, लेकिन कुछ लोग जो है वो पुरुष कारक भी बोलते हैं। अगर राहु पुरुष ग्रह के साथ है तो पुरुष संतानें देगा। और राहु जैसे यहाँ पे धनु राशि में है, इसका मालिक गुरु है, और गुरु जो है वो मकर राशि में चला गया, तो ऐसे जातकों को लगातार दो संतानों में लड़कियां होने के भी योग बनते हैं। पंचम घर में राहु होने से लगातार दो लड़कियां होने के भी योग यहाँ पे देखे जा सकते हैं। तो इस तरह के यहाँ पे योग आपको मिलेंगे। अब इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें आती है, जैसे जुआ, सट्टा, लॉटरी, तो राहु इन सब चीज़ों का कारक है। अगर आपके सबसे महत्वपूर्ण यही समझना है कि इसका जो राशि स्वामी और नक्षत्र स्वामी अगर अशुभ भाव में नहीं है तो आपको अत्यधिक लाभ रहेगा, क्योंकि पांचवा घर एक बहुत ही सेंसिटिव भाव है। सेंसिटिव इसका मतलब क्या है कि छठे यानी कि हमारी जो अर्निंग है, जो हमारी नौकरी है, इसका बारहवां है, तो हमारी नौकरी को काटता है। दूसरा क्या है कि हमारा जो कर्म है, जो स्टेटस है, हमारा जो टेंथ हाउस है, इसका आठवां यानी कि टेंथ हाउस यानी हमारे कर्म की मृत्यु है।
तो जैसे कि अगर मान लीजिए कि आपका ये जो राशि स्वामी है वो कहीं ना कहीं नीच का हो जाए, जैसे यहाँ पे गुरु नीच का हो गया, और जैसे मान लीजिए इसका राशि स्वामी जो है जैसे सूर्य बना, शुक्र बना, वो कहीं और नीच का हो जाए या अशुभ हो जाए, तो आपको संतानों के द्वारा जो है अपमान जो है वो मिलता है कि आपके संतानें नालायक निकल गई या संतानें अच्छे रिजल्ट नहीं लेके आई, संतानें अविवाहित रह गई, संतानों से संबंधित बहुत सारे दुख तकलीफें होने के योग बनेंगे। तो ये सारी चीज़ें क्यों? क्योंकि हमारी जन्म कुंडली में ऐसे योग होंगे तब। आपको यहाँ पे राशि स्वामी और नक्षत्र को पकड़ना है। इसके साथ आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्या है कि अगर हम इसके परिणाम अपने प्रेम प्रसंगों में, वैवाहिक जीवनों में देखना चाहते हैं तो हमें यहाँ पे राहु के परिणाम डी नाइन चार्ट यानी कि नवमांश कुंडली में भी देखने होंगे। जैसे अगर हम बात करते हैं प्रेम प्रसंगों की, तो राहु यहाँ पे पांचवें घर में बैठा है जो प्रेम प्रसंगों को देखा था, लेकिन इसका राशि स्वामी और नक्षत्र स्वामी दोनों के दोनों छठे घर में है, तो थोड़े से कहीं ना कहीं अशुभ जा रहे हैं। छठा घर क्या है कि आपके प्रेम प्रसंग जो होंगे या फिर हम ये कहेंगे हमारी शादी जो है उनमें कहीं ना कहीं तलाक, डिले का योग बनाता है छठा घर। अब यही राहु जो है वो तुला राशि में, तुला राशि तो अच्छी है लेकिन छठे घर में चला गया नवमांश में, तो आपके कहीं ना कहीं प्रेम प्रसंग नहीं होंगे और होंगे तो वो टूट जाएंगे, उसमें कोई अच्छा आपको लाभ नहीं मिलेगा। और यहाँ पे जो है वो आपके जो शादी का जो प्रेम है, यानी शादी के बाद जो प्रेम होता है, वो आकर्षण होता है, वो भी कहीं ना कहीं कम होने का योग बनाता है। अगर आप इसको संतान से संबंधित देखना चाहते हैं तो आप इसको सप्तमांश कुंडली में यानी डी सेवन चार्ट में जाके देखिए, यानी कि जैसे राहु यहाँ पे जो है वो दसवें घर में आ गया, तो यानी कि संतान से संबंधित आपको लाभ हो सकते हैं। वृषभ राशि में है, यानी कि जिसके नक्षत्र में था यहीं पे उसकी राशि में हो गया, तो इसका मतलब है कि आपकी संतानें आपका नाम जरूर रोशन कर सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाँ, राहु के बारे में आपने ज़्यादातर नेगेटिविटी सुना है, लेकिन कई बार राहु के रूप में आपको जो है वो कुबेर भी प्राप्त हो जाता है, इसलिए भी आप यहाँ पे इस तरह का योग देख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि अगर आप कर्म से संबंधित देखते हैं कि भाई आपका कर्म कैसा है, कर्म, तो दसमांश कुंडली में जाइए। दसमांश कुंडली में राहु चंद्रमा के कर्क राशि में, तो कर्क राशि में राहु अच्छा परिणाम नहीं देता है क्योंकि वो जल तत्व राशि है और राहु शनि के साथ है। शनि इसका मित्र जरूर है, लेकिन दोनों के होने से यहाँ पे जो है वो श्रापित दोष कहें या पितृ दोष कहें, वो भी लाभ घर में बनता है। तो हम ये कह सकते हैं यहाँ पे पांचवा घर जो है नौकरी का बारहवां, कर्म का आठवां, इसका तात्पर्य है कि यहाँ पे हमें दसमांश में देखने से पता चलता है कि जातक को कहीं ना कहीं व्यापार में राहु बहुत बुरा परिणाम दे सकता है। जरूरी नहीं कि अपनी दशा अंतर्दशा में दे, ये किसी और ग्रह की दशा के अंदर अंतर्दशा में जाके भी आपको बुरा परिणाम दे सकता है। तो आपको यहाँ पे इस तरह की चीज़ों को समझना है कि हम कैसे इसका आकलन करें। अगर राहु आपके केतु के नक्षत्र में है तो केतु लाभ घर में बैठा है, क्योंकि राहु पंचम में होगा तो जाहिर सी बात है कि केतु यहाँ पे जो है वो लाभ घर में ही होगा, अन्य किसी भाव में नहीं हो सकता। तो केतु लाभ घर में होगा तो आपको प्रेम प्रसंगों में लाभ मिलेगा, आपका एक तरफा प्रेम होने का योग बनता है। जुए सट्टे लॉटरी की आपको या तो लत नहीं लगेगी, लगेगी तो फिर इतनी कि आप उसके चक्कर में सब कुछ बर्बाद करने की हद तक आ जाओगे, यानी कि एक तरफा प्यार दिखाता है। दूसरा क्या है कि अगर संतानों की बात करें तो केतु के नक्षत्र में होने से जातक को जो है वो एक संतान होने का ही योग बनता है।
और वो भी लड़का होने का योग तक बन जाता है। 90% यही देखा गया है। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि अगर आपका राहु जो है वो शुक्र के नक्षत्र में हो तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि शुक्र कहीं नीच का तो नहीं है। जैसे शुक्र जो है वो कन्या राशि में नीच का होता है, यानी कि छः नंबर घर में, तो यानी छः नंबर राशि के अंदर सेकंड हाउस में। तो आप यहाँ पे ये देख सकते हो कि परिवार वृद्धि को रोक लेगा, शादी होने नहीं देगा, डिले करेगा, लव अफेयर फेल हो जाएंगे, संतान को डिले करेगा, मिसकैरेज को दिखाएगा और पहली संतान जो है वो पाँच साल सात साल बाद हो, इस तरह के योग बना देगा, क्योंकि वहाँ पे वो शुक्र जो है इसका नक्षत्र स्वामी नीच का हो गया इसलिए। या फिर जो है वो आपका आठवें घर में हो जाए, बारहवें घर में, आठवें घर में इंजीनियरिंग जैसी शिक्षा तो देता है, लेकिन यहाँ पे भी आठवें घर में जाकर फंस जाता है, तो आपको कहीं ना कहीं अशुभ परिणाम या डिले होने के योग ज़्यादा से ज़्यादा देगा। इसके बाद अगर ये सूर्य के नक्षत्र में हो और सूर्य जैसे नीच का हो जाए, जैसे कि सूर्य जो है वो तुला राशि में नीच का होता है तो आपके लिए बहुत अशुभ होता है। और सूर्य अगर छठे आठवें और बारहवें घर में हो तब भी आपको अशुभ परिणाम मिलेंगे, यानी कि पांचवें घर से संबंधित राहु के द्वारा आप ये मान सकते हो कि आपको अशुभता के योग ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे। हाँ, अगर आपका उच्च का हो जाए तो आपको क्या होगा कि यहाँ पे बहुत ही अच्छे परिणाम, यानी कि हेल्थ में रिकवरी अच्छी होगी, उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाएंगे और हम जो हैं वो अच्छी शिक्षा प्राप्त करेंगे और हर तरह से धन प्राप्ति के योग बनेंगे, संतानों में पुत्र रूप की प्राप्ति ज़्यादा से ज़्यादा होने के योग बनेंगे। तो इस तरह से आप अपनी जन्म कुंडली में राहु का फलादेश कर सकते हो नक्षत्र नवमांश, दसमांश और सप्तमांश के द्वारा। आपको जिस संदर्भ में देखना है कि भाई मुझे संतान के रूप में देखना है, मुझे जो है वो नौकरी के रूप में देखना है, तो आप नवमांश संतान के लिए सप्तमांश, और अगर आपकी वैवाहिक जीवन प्रेम प्रसंगों के बारे में देखना है तो नवमांश चार्ट में देख सकते हो। इसके अलावा आप सर्वाष्टक भिन्नाष्टक वर्ग में जहाँ पे राहु बैठा है उसके पॉइंटों को देखिए, उसके ऊपर कौन सा ग्रह गोचर कर रहा है, तो उन सब चीज़ों का आंकलन लेंगे तो आपको अत्यधिक लाभ रहेगा। तो आज का ये जो वीडियो था ये पंचम घर में राहु यानी कि सिंह लगन वालों के लिए पंचम घर में धनु राशि में राहु था, किस तरह के परिणाम देगा वो आपको मैंने बताया। आपको कैसा लगा जरूर बताइए, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।